आजादी के अमृत वर्ष में दिल्ली एक खास रिकॉर्ड बनाने जा रहा है। इसका ऐलान दिल्ली के सीएम arvind kejriwal ने किया है। arvind kejriwal ने गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए इसकी घोषणा की। arvind kejriwal ने कहा कि देश आजादी के पचहत्तर साल का जश्न मना रहा है। चार अगस्त को दिल्ली में हजारों बच्चे इकट्ठा होंगे। इसमें दुनिया का सबसे बड़ा तिरंगा बनाया जाएगा। उस दिन सभी संकल्प लेंगे कि अब भारत रुकेगा नहीं, थमेगा नहीं। arvind kejriwal ने कहा कि हम एक सौ तीस करोड़ भारतीय मिलकर भारत को दुनिया का नंबर एक देश बनाएंगे। यहां सुनिए arvind kejriwal ने क्या घोषणा की है।
आज मैं आपको एक बहुत अच्छी खबर देना चाहता हूं। पूरा देश आज़ादी के पचहत्तर वर्ष मना रहा है। हर भारतवासी देशभक्ति में डूबा है। चार अगस्त को चार अगस्त को दिल्ली में हजारों हजारों बच्चे इकट्ठे होंगे और बनाएंगे दुनिया का सबसे बड़ा तिरंगा। जी, चार अगस्त को दिल्ली में हजारों बच्चे इकट्ठे होकर बनाएंगे दुनिया का सबसे बड़ा तिरंगा और उस दिन संकल्प लेंगे कि अब भारत रुकेगा नहीं, अब भारत थमेगा नहीं, अब हम एक सौ तीस करोड़ भारतवासी मिलके भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाएंगे। देश को आज़ाद हुए पचहत्तर साल हो गए। इन पचहत्तर सालों में कई देश हमसे आगे निकल गए, हम पीछे क्यों रह गए? हम किसी से कम तो नहीं है। भगवान ने हमें सब कुछ दिया है, नदियां, पहाड़, खनिज पदार्थ, जड़ी बूटियां, फसलें, समुद्र, सब कुछ दिया भगवान ने। भारत के लोग दुनिया में सबसे इंटेलिजेंट हैं, सबसे मेहनती हैं, फिर हम पीछे क्यों रह गए? अगर इन नेताओं और इन पार्टियों के भरोसे देश को छोड़ दिया तो अगले पचहत्तर साल भी देश पीछे रह जाएगा। अब देश के एक सौ तीस करोड़ लोगों को जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। आइए आज़ादी के पचहत्तरवें वर्ष में हम प्रण लें कि हम भारत के एक सौ तीस करोड़ लोग एक साथ मिलकर, एकजुट होकर भारत को दुनिया का सर्वश्रेष्ठ और सबसे शक्तिशाली राष्ट्र बनाएंगे। कुछ लोग पूछते हैं, can India lead the world? Why not? आपको क्या लगता है, क्यों नहीं भारत विश्व का नंबर वन देश बन सकता? पर इसके लिए आपको काम करना पड़ेगा। भारत के एक सौ तीस करोड़ लोगों को साथ आना होगा। व्यापारी, किसान, उद्योगपति, मजदूर, नौकरी पेशा, डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, सबको सबको साथ आना होगा। पचहत्तर साल पहले जब सारा देश इकट्ठा हुआ था तो हमने अंग्रेजों को भगा दिया था। अब हम सब एक बार फिर इकट्ठे होकर भारत को दुनिया का सर्वश्रेष्ठ राष्ट्र बनाएंगे।